नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा हांगकांग के anti doxxing कानून के बारे में। anti doxxing का क्या मतलब होता है, क्यों हांगकांग के इस कानून के खिलाफ टेक या सोशल मीडिया जायंट्स उठ खड़े हुए हैं। इन्होंने ये तक चेतावनी दे दी है कि हम हांगकांग में अपना बिजनेस समेट कर चले जाएंगे अगर ये कानून पास हो जाता है तो। अब सबसे पहले तो ये जान लो कि doxxing का मतलब क्या होता है, क्योंकि यहाँ पर anti doxxing कानून की बात हो रही है तो doxxing क्या है पहले ये जानेंगे। doxxing एक ट्रेडिशनल इंग्लिश लैंग्वेज का शब्द नहीं है, मॉडर्न शब्द है। इसका उद्गम हुआ है डॉक्यूमेंट वाला जो ये डॉक्स वर्ड होता है इससे निकला है। तो जैसे किसी के ऊपर फाइल बनाई जाती है, डॉक्यूमेंट बनाए जाते हैं और वो डॉक्यूमेंट्स अगर पब्लिकली रिवील कर दिए जाएं, जनता के सामने रख दिए जाएं जिसमें पर्सनल डिटेल्स हों, तो उसको doxxing कहते हैं। तो अक्सर हैकर्स इसका इस्तेमाल करते थे। मान लो कि कोई बहुत बड़ा व्यक्ति है, उसकी कुछ निजी जानकारियां उनको लीक करनी है, तो हैकर्स इस तरह की गतिविधियां नाइन्टीज़ या टू थाउजेंड्स में करते थे और बाद में उन्होंने इसको शब्द दे दिया एक doxxing. तो जैसे मान लो किसी की पर्सनल चैट है या फिर किसी बहुत बड़े पॉलिटिशियन के द्वारा भेजा गया कोई ईमेल है, पर्सनल ईमेल, वो अगर लीक कर दिया जाता है, या और भी कोई जानकारी जैसे कि उसका एड्रेस या उसके फाइनेंशियल डिटेल्स, इस तरह की जानकारी जो बिना उस व्यक्ति की अनुमति के पब्लिकली लीक करी जाए, वो doxxing होती है। ऐसा नहीं है कि जो पब्लिक डोमेन में अवेलेबल जानकारी है उसको लीक कर देना doxxing नहीं होगा। अब हो ये रहा है कि हांगकांग में एक कानून बनाया जा रहा है जो इस प्रकार के doxxing के लिए उस कंपनी को जिम्मेदार ठहराएगा जहां पर ये जानकारियां साझा करी जाती हैं। तो मान लो कि आप किसी व्यक्ति की पर्सनल डिटेल्स को ट्विटर पे डाल देते हो, तो ट्विटर उसके लिए लायबल होगा और ट्विटर पर एक्शन लिया जाएगा उस व्यक्ति की पर्सनल जानकारी अवेलेबल करवाने के लिए, doxxing के लिए। आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप मुझे Unacademy पर फॉलो कर सकते हैं इस आईडी पर, अन्य सभी प्लेटफॉर्म्स पर ये मेरा हैंडल है। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर उपलब्ध होगा। अगर आप UPSC exam की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy के कॉम्बो प्लान जिसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों की तैयारी आपकी हो जाएगी, उस पर कुछ बहुत ही स्पेशल ऑफर्स ऑनगोइंग है आज यानी सात जुलाई तक। तो एक तो इसमें 35% डिस्काउंट है, अगर आप कोड यूज करेंगे महिपाल तो ही आपको ये 10% कंपोनेंट डिस्काउंट का मिलेगा। One year plus UPSC subscription पर एसएससी और बैंक सब्सक्रिप्शन भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। और अगर आप दो साल का कोर्स लेते हैं और अगर आपका एग्जाम क्लियर नहीं होता तो आपको थर्ड ईयर का एक्सटेंशन दे दिया जाएगा वैलिडिटी का by Unacademy, but this offer is valid only till today. ग्यारह जुलाई रविवार को Unacademy मेगा कॉम्बैट आ रहा है, तो हर बार की तरह आपके पास स्कॉलरशिप जीतने का तो मौका है ही, लेकिन कुछ स्पेशल प्राइजेस भी कॉम्बैट में रखे गए हैं, जैसे कि आईपैड मिनी, एयरपॉड्स, स्पीकर्स और टॉप 500 रैंकर्स के लिए अमेजॉन वाउचर्स। तो इन सभी को अगर आप जीतना चाहते हैं तो कॉम्बैट में हिस्सा लीजिए। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट में मिलेगा। आपसे एक इनवाइट कोड मांगा जाएगा, you can use this code. आइए अब बात करते हैं हांगकांग के बारे में। तो ये है चाइना, और चाइना के दक्षिण में स्थित है दो ऐसे स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन जो चाइना से थोड़े से अलग हैं, हांगकांग और मकाओ। ये वैसे तो ओवरऑल चाइना का हिस्सा है, लेकिन इनका प्रशासन पूरी तरह से अलग है, इनका इतिहास थोड़ा सा अलग है और इसीलिए इनकी एडमिनिस्ट्रेशन, इनकी पॉलिसीज, इनकी सरकार अलग तरह से चलती है। तो यहाँ पर हांगकांग का जो ये आइलैंड आप देख रहे हो, ये टेरिटरी ब्रिटेन ने चाइना से जीत ली थी और चाइना से संधि में अपने कंट्रोल में ले ली थी काफी लंबे समय के लिए। तो इन्होंने एक लीज एग्रीमेंट साइन किया था। बेसिकली ये पूरा क्षेत्र किराए पर दिया गया था ग्रेट ब्रिटेन को 100 साल के लिए। अब उस समय चाइना बहुत ही कमजोर था, किसी को भी नहीं लगा था कि 100 साल बाद चाइना इतना शक्तिशाली देश बन जाएगा कि वो ब्रिटेन को चैलेंज कर सकेगा। सबको यही लगता था कि परमानेंटली हांगकांग अब हो चुका है ब्रिटेन का। ब्रिटेन के शासन के कारण 20वीं सदी में हांगकांग बहुत तेजी से डेवलप किया और यहाँ पर एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल सेंटर बन जाता है। शहर में डेमोक्रेटिक वैल्यूज काफ़ी अच्छी होती हैं, डेमोक्रेटिक इलेक्शंस होते हैं जो चाइना में आपको देखने को नहीं मिलेंगे। यहाँ पर जो कल्चर था वो पूरी तरह से ब्रिटेन पर आधारित हो गया था। तो लोग यहाँ पर रहते थे एथनिकली चाइनीज, दिखने में वो चाइनीज नागरिक जैसे ही दिखेंगे, उनका कल्चर भी काफ़ी हद तक सिमिलर होगा, लेकिन जो प्रशासनिक व्यवस्था है, साथ ही साथ जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, वो पूरा वेस्टर्न डेमोक्रेसीज की तरह यहाँ काम करता था, ना कि कम्युनिस्ट चाइना के रूप में। अब उस समय के ब्रिटिश गवर्नर्स ने ये कहा था कि इसका पूरा ओनरशिप अपने पास ले लो, लेकिन ब्रिटिश नेगोशिएटर्स जो थे उनको लगा कि नहीं, डील अच्छी है, 100 साल के लिए लीज पे मिल रहा है, क्या दिक्कत है, लीज तो चलती रहेगी। चाइना उस वक्त एक बहुत ही कमजोर देश था, किसी ने ये उम्मीद नहीं करी थी कि 100 साल बाद चाइना इतना पावरफुल हो जाएगा कि ब्रिटेन को उसके आगे जाकर ये कहना पड़ेगा कि अब वापस डील कर लेते हैं। तो ऐसा ही हुआ, नाइनटीन एटीज़ तक चाइना थोड़ा शक्तिशाली हो चुका था, बड़ा देश है। तो चाइना और ब्रिटेन के लीडर्स ने 84 में एक डील साइन करी कि हांगकांग का 97 के बाद क्या भविष्य होगा, यानी कि 99 इयर्स की ये लीज खत्म होगी जब 97 में, उस समय क्या होगा फ्यूचर। तो इस डील में यह तय किया गया कि हांगकांग ब्रिटेन के कंट्रोल से हटाकर चाइना के कंट्रोल में जाएगा, लेकिन इसको डायरेक्टली चाइना कंट्री के साथ शामिल नहीं किया जाएगा, इंटीग्रेट नहीं किया जाएगा। हांगकांग को एक ऑटोनॉमस रीजन यानी कि स्वायत्त देश के रूप में अपने आप को एडमिनिस्टर करने की अनुमति होगी 50 साल के लिए। तो 2047 के बाद चाइना के पास ये अनुमति है कि वो हांगकांग को पूरी तरह से अपने कंट्रोल में ला सकता है, यानी कि कम्युनिस्ट शासन में ला सकता है। क्योंकि आप समझ रहे हो हांगकांग का एग्जाम्पल बहुत ही ड्रास्टिक है, एक पूरी तरह से कैपिटलिस्ट सिटी कैसे कम्युनिस्ट कंट्री के अंदर इंटीग्रेट हो सकता था। हालांकि आज के समय में चाइना की भी पॉलिसीज कोई कम्युनिस्ट पॉलिसी नहीं है, लेकिन ये बात मैं नाइनटीन एटीज़ की कर रहा हूं। तो इसलिए उन्होंने 50 साल का ये ग्रेस पीरियड दिया था कि 2047 तक हांगकांग एक अलग ऑटोनॉमस रीजन की तरह काम करेगा और चाइना यहाँ पर हस्तक्षेप अपना कम रखेगा। तो इस सिस्टम को इन्होंने कहा वन कंट्री टू सिस्टम। ऐसा ही सिस्टम पड़ोसी मकाऊ में भी किया गया। मकाऊ पोर्चुगीज टेरिटरी थी, उसे भी 99 में चाइना को ट्रांसफर कर दिया गया था। तो मकाऊ और हांगकांग ये दोनों बन जाते हैं चाइना के स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन्स, SAR इनका ऑफिशियल नाम होता है, SAR of Hong Kong and SAR of Macau. 97 में ये ट्रांसफर होने के बाद 10-15 साल तक तो स्थिति नॉर्मल रहती है, लेकिन 2010 के बाद हांगकांग के लोगों और चाइना की सरकार के बीच में टकराव शुरू होता है। उसके पीछे सबसे बड़ा कारण यह है कि मेनलैंड चाइना की यानी पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की जो सरकार है वो हांगकांग में डेमोक्रेसी को इतना ज़्यादा बढ़ावा नहीं देना चाहती। इसके पीछे कारण यह है कि देखो, अगर हांगकांग में डेमोक्रेसी सफल है तो फिर चाइना में भी लोग कहेंगे कि हमें भी डेमोक्रेसी दे दो, जब हांगकांग को दे सकते हो तो हमें क्यों नहीं दे सकते। तो ये चाइना की सरकार कभी नहीं चाहती और इसीलिए इन्होंने धीरे धीरे हांगकांग के शासन में हस्तक्षेप करना शुरू किया। 2014 में बहुत ही बड़े स्तर के प्रोटेस्ट होते हैं हांगकांग में। उसके बाद 2019 में फिर से प्रोटेस्ट होते हैं। प्रोटेस्ट क्यों हो रहे थे? क्योंकि सरकार वहां पर कुछ कंट्रोवर्शियल कानून लेकर आ रही थी जिसमें चाइना का क्रिटिसिज्म करना इलीगल करार दिया जाता। इसके खिलाफ लोग सड़कों पर उतरे और धीरे धीरे ये प्रोटेस्ट इतने बढ़ गए कि ये प्रो डेमोक्रेसी प्रोटेस्ट का रूप ले लेते हैं। हर रविवार को यहाँ पर प्रोटेस्ट देखे जाते थे। वीक वीकेंड पर लोग अपने ऑफिस से जब फ्री हैं तो सड़कों पर उतरकर बड़े स्तर पर प्रदर्शन करते थे और कई महीनों तक ये प्रोटेस्ट चले थे। इनफैक्ट कोरोना वायरस लॉकडाउन जब आया उसके बाद ये प्रोटेस्ट पूरी तरह से खत्म हुए हैं। तो इस 2019 के प्रोटेस्ट के दौरान एक अनोखी चीज देखी गई। कई पुलिस ऑफिसर्स जो हांगकांग गवर्नमेंट की तरफ से लोगों पर लाठियां बरसा रहे थे, उनको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे, उनको प्रोटेस्टर्स ने ऑनलाइन टारगेट करना शुरू किया। कैसे? उनके पर्सनल डेटा, उनके घर के एड्रेसेस, उनके परिवार लोगों के फोटोज को पब्लिकली डिस्क्लोज करके, और इसको हम कहते हैं doxxing. तो ये पुलिस ऑफिसर्स जो जनता के खिलाफ थे, बेसिकली पुलिस प्रशासन अपना जो काम कर रही थी उसके लिए जनता ने इनके साथ doxxing का काम शुरू कर दिया। उस समय हांगकांग की सरकार ने कुछ टेम्परेरी कानून पास करके ये बैन कर दिया कि पुलिस पर्सनल की डिटेल शेयर नहीं करी जा सकती, किसी भी पुलिस वाले व्यक्ति की शक्ल आप ऑनलाइन नहीं बता सकते, उन्हें आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, क्योंकि इससे पुलिस वालों के परिवार पर भी अफेक्ट आ रहा था, उनके फैमिली, उनके एड्रेसेस पब्लिकली डाल दिए गए थे और ऐसा कई पुलिस वालों के साथ हुआ था। प्रोटेस्टर्स का कहना था कि ये सेम काम पुलिस वाले हमारे साथ भी करते हैं। कई सारे प्रोटेस्टर्स की डिटेल्स शेयर करी गई ऑनलाइन फोरम्स वगैरह पे। तो दोनों ही गुटों ने एक दूसरे पर टारगेटेड हैरासमेंट और ऑनलाइन अब्यूज का आरोप लगाया और डर ये था कि ये अब्यूज ऑनलाइन से फिजिकल वर्ल्ड में भी ट्रांसफर हो सकता था। अब क्योंकि उस समय कोई anti doxxing कानून हांगकांग में अवेलेबल नहीं था, तो इन्होंने जो नॉर्मल लीगल मैकेनिज्म्स होते हैं उसके माध्यम से ऐसे लोगों को प्रोसिक्यूट करने की कोशिश करी। जून 2019 और मई 2021 के बीच में हांगकांग के प्राइवेसी कमिश्नर, जो एक रेगुलेटिंग बॉडी है, उसके पास ऐसी 5700 कंप्लेंट्स पहुंची थी जिसमें doxxing का मामला था और इनमें से एक चौथाई जो है वो ऐसी कंप्लेंट्स थी जिनमें आगे पुलिस इन्वेस्टिगेशन भी करी गई, यानी मामला काफी सीरियस था तो उन पर पुलिस के आरोप लगाए गए और केस दर्ज होने के बाद। लेकिन इन ऑर्डिनेंस या पुराने कानूनों से काम नहीं चल रहा था, तो हांगकांग की सरकार ने यह तय किया कि एक नया कानून बनाने की आवश्यकता है पर्सनल डेटा प्राइवेसी को लेकर। तो I hope आपको पता हो कि ऑर्डिनेंस और कानून में क्या फ़र्क होता है। तो यहाँ पर एक नया कानून बनाने की प्रक्रिया शुरू होती है 2020 में और अब जाकर इस कानून का ड्राफ्ट बन चुका है और जो अभी हांगकांग का लेजिस्लेटिव सेशन चल रहा है उसमें यह कानून पास हो जाएगा, ऐसी पूरी उम्मीद है। और इसे कहा जा रहा है anti doxxing law. अब इस anti doxxing laws के ड्राफ्ट के अनुसार जो ऑफिस ऑफ प्राइवेसी कमिश्नर है उसके पास यह अधिकार होगा कि कोई भी अगर ऐसी कंप्लेन आती है doxxing की तो उसके ऊपर वो जांच कर सकते हैं और एक्शन ले सकते हैं। तो अब पुलिस की बजाय प्राइवेसी कमिश्नर के ऑफिस के पास यह अधिकार रहेगा। और इसमें जो मेजर चेंजेस लाए जा रहे हैं कानून के तहत, उनमें सबसे पहला बदलाव यह है कि टेक कंपनीज के ऊपर बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन लगा दिए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर उनके डेटा का कहीं पर भी लीकेज होता है, ब्रीच होता है, तो सबसे पहले उनको यूजर्स को नोटिफिकेशन देना जरूरी है, डेटा रिटेंशन पॉलिसी जरूरी है, इसका डायरेक्टली doxxing से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये डेटा प्राइवेसी को लेकर काफ़ी इंपॉर्टेंट रूल्स एंड रेगुलेशन है। दुनिया के कई देशों में ऐसे रूल्स होते हैं। डेटा रिटेंशन का मतलब है कि मान लो आपने कोई प्लेटफॉर्म छः महीने के लिए इस्तेमाल किया, तो क्या आपका पर्सनल डेटा वो हमेशा के लिए स्टोर कर सकते हैं, कब तक उसका इस्तेमाल कर सकते हैं एडवर्टाइजमेंट एटसेट्रा के लिए, तो वो डेटा रिटेंशन पॉलिसी तय करती है। मान लो कि मैंने फेसबुक छः महीने इस्तेमाल करके छोड़ दिया, तो फेसबुक को मेरा डेटा आजीवन इस्तेमाल करने की अनुमति नहीं होती है। हर कंट्री के अंदर अलग रूल होता है कि कब तक आपका डेटा वो रख सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। तीसरा, अगर पर्सनल डेटा कहीं पर इस्तेमाल हो रहा है तो उसके बारे में डिस्क्लोजर होना चाहिए, कंपनीज को साफ तौर पर बताना चाहिए। जैसे आप कोई भी नया प्लेटफॉर्म ज्वाइन करते हो तो उसके पहले एक लंबा चौड़ा टर्म्स ऑफ एग्रीमेंट आता है, उसके अंदर जनरली ये बातें लिखी रहती है, लेकिन उसको और बेहतर तरीके से लोगों को बताना ज़रूरी है। जैसे अभी भारत में व्हाट्सएप वाला इशू चल रहा है, कहीं ना कहीं ये उसी से रिलेटेड है, तो वैसे रूल्स एंड रेगुलेशन इन कंपनीज को भी अब बनाने होंगे। जहाँ तक बात आती है doxxing की, तो इसके लिए भी बहुत ही स्ट्रिक्ट रूल बनाया जा रहा है। तो doxxing के लिए इस कानून में लिखा गया है कि अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति की प्राइवेट जानकारी पब्लिक करता है और उसका उद्देश्य उसको धमकाना, डराना, उसको हैरास करना या उसको मानसिक तौर पर प्रताड़ित करना है, उसको या उसके परिवार के सदस्यों को, तो उसे पाँच साल तक की सजा और एक मिलियन हांगकांग डॉलर का फाइन भी लगाया जा सकता है। एक और यहाँ पर शब्द का इस्तेमाल किया गया कि अगर कोई व्यक्ति लापरवाह बनता है, रेकलेस बनता है, तो उस पर भी ये सजा लगाई जा सकती है। अब इसका एग्जैक्टली क्या मीनिंग है ये स्पष्ट नहीं है, और ऐसे ही वेग टर्मिनोलॉजी को लेकर, यानी कि इतनी सिंपल टर्म्स को लेकर ही ये कंपनीज थोड़ी चिंतित हैं, क्योंकि देखो अगर ये कह रहे हो कि कोई लापरवाह है तो लापरवाह में तो कुछ भी आ सकता है, उसकी लीगल डेफिनेशन को बहुत ब्रॉड रखा जा सकता है, बहुत सारी चीजें लापरवाही के अंदर आ सकती हैं। तो ये जो शब्दावली है इसको लेकर थोड़ा सा इशू आया है। और Singapore based Asia Internet Coalition, जिसमें थर्टीन ऑनलाइन कंपनीज हैं, जो फेसबुक, गूगल, ट्विटर जैसी कंपनीज हैं, आप चाहें तो यहाँ पर इसको पॉज करके देख सकते हैं, ये सभी कंपनीज इस ग्रुप में शामिल हैं। इन्होंने ये हांगकांग सरकार को एक चिट्ठी लिखकर चेतावनी सी दी है कि अगर आप ये कानून पास करते हो, सेम शब्दों के साथ, ये इस टर्मिनोलॉजी के साथ ये कानून पास करते हो, तो हम हांगकांग में अपनी सर्विसेज नहीं देंगे। ऑलरेडी चाइना में इनमें से ज़्यादातर कंपनीज ऑपरेट नहीं करती हैं because of the rules and regulation, तो हांगकांग में भी अपनी सेवाएं देना बंद कर देंगे। और ये हांगकांग के लिए एक बहुत बड़ा झटका होगा, क्योंकि हांगकांग एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल हब है और इतनी इंपॉर्टेंट और बेसिक सर्विसेज देने वाली कंपनीज जब अपनी सेवाएं प्रदान करना बंद कर देंगी तो यहाँ पर बिजनेसेस पर भी बहुत असर आएगा। इन कंपनीज का ये मानना है कि ये जो कानून बनाया गया है नया, इसके जो शब्द हैं वो बहुत ही ब्रॉड मीनिंग रखते हैं, तो आप कानून बनाओ लेकिन प्रॉपर वर्ड्स के साथ, प्रॉपर डेफिनेशन के साथ, क्योंकि अभी जो इसमें डेफिनेशंस दी गई हैं doxxing की वो बहुत ही ब्रॉड है। उसमें अगर आप नॉर्मली भी किसी की जानकारी साझा कर रहे हो, चाहे वो प्राइवेट इन्फॉर्मेशन भी नहीं है, तो भी उसको अनलॉफुल घोषित किया जा सकता है। और एक प्रॉब्लम इनको सबसे बड़ी ये होने वाली है कि अगर विदेशों में कोई उनके प्लेटफॉर्म पर कुछ लिखता है, मान लो कि आज मैं भारत में बैठकर फेसबुक पर लेट से कैरी लैम के बारे में कुछ लिखता हूँ, तो फेसबुक को वो कंटेंट हटाने के लिए हांगकांग में कहा जाएगा सरकार के द्वारा। अब भारत में तो ऐसा कोई कानून नहीं है जो मुझे फेसबुक पर कैरी लैम के बारे में लिखने से रोकता है, मैं उनकी आलोचना कर सकता हूँ। हाँ, भाषा की मर्यादा रखते हुए आलोचना करनी होती है, but still I can criticise the Hong Kong government, Hong Kong के अथॉरिटीज के बारे में मैं लिख सकता हूँ। लेकिन फेसबुक की अब ये जिम्मेदारी होगी कि वो मेरा कंटेंट यहाँ पर भारत में हटाए, और नहीं हटाएगा तो जो फेसबुक का स्टाफ है हांगकांग में उनको जिम्मेदार ठहराया जा सकता है और उनको जेल में भी डाला जा सकता है। तो ये सबसे बड़ी इन कंपनीज को चिंता है कि जो उनके लोकल स्टाफर्स हैं, जो उनके लोकल ऑफिसेस में काम करने वाले लोग हैं, उन पर हमेशा एक तलवार लटकती रहेगी अगर कोई विदेशों में भी कंटेंट इस प्रकार का डालता है। तो दबे जुबान ये कंपनी यही कह रही है कि या तो आप ये कानून वापस लो, इसको फिर से रीडिफाइन करो, नहीं तो हम अपना बिजनेस कहीं और ले जाएंगे। अगर भविष्य में हम यहाँ पर कुछ इन्वेस्टमेंट्स कर रहे थे तो वो नहीं करेंगे और अपनी सर्विसेज भी हांगकांग में देना बंद कर सकते हैं। एक पॉइंट और है, इन कंपनीज ने यह कहा है कि साइकोलॉजिकल हार्म को भी प्रॉपरली डिफाइन किया जाए, क्योंकि अगर आप किसी भी व्यक्ति के खिलाफ कुछ भी लिखते हो तो टू सम डिग्री, कुछ हद तक वो उसको साइकोलॉजिकल हार्म पहुंचा सकता है, ऐसा क्लेम किया जा सकता है ना। अब मैं कैरी लैम के बारे में कुछ भी लिख दूं तो कैरी लैम कह सकती है कि इन भाई साहब के जो शब्द हैं वो मुझे मानसिक तौर पर क्षति पहुंचाते हैं, तो वो भी एक साइकोलॉजिकल हार्म की डेफिनेशन में आ गया। तो इसको भी एग्जैक्टली डिफाइन किया जाए, ये भी एक बहुत बड़ा स्टिकिंग पॉइंट है जिसको ये कंपनीज तो हटवाना चाहती हैं। तो इन टेक कंपनीज की चिंताओं के प्रति हांगकांग सरकार का अभी क्या रवैया है? हांगकांग की सरकार ने ऑफिशियली ये कहा है कि हम केवल अनलॉफुल doxxing को रोकना चाहते हैं, खास करके जो पुलिस ऑफिसर्स की पब्लिक जानकारियां कर दी जाती थी उसको हम रोकना चाहते हैं। तो कहीं पर भी इन कंपनीज के बिजनेस को नुकसान हम नहीं होने देंगे और जो नई रिक्वायरमेंट्स हैं उनको हम प्रॉपरली क्लियरली सेट आउट कर देंगे। तो कल यानी 6 जुलाई को ही कैरी लैम ने ये स्टेटमेंट दिया था कि कंपनीज को चिंता करने की जरूरत नहीं है, गूगल, फेसबुक, इन सबको कोई भी टेंशन नहीं लेनी है, केवल साइबर हैरासमेंट को रोकने के लिए ये कानून हम पास कर रहे हैं। कैरी लैम ने यह भी कहा कि कानून के लागू होने के बाद जितने कारगर रूप से ये काम करेगा उसको देखकर इन कंपनीज की चिंताएं अपना आप ही दुरुस्त हो जाएंगी। इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया कि 2020 में नेशनल सिक्योरिटी लॉ को लेकर भी इसी प्रकार की चिंताएं दुनिया भर की कंपनीज के द्वारा जताई गई थी, कई लोगों ने भी जताई थी, और नेशनल सिक्योरिटी लॉ को इंप्लीमेंट हुए हुए लगभग एक साल हो चुका है और उसमें जितनी भी चिंताएं लोगों ने जताई थी वो सब गलत साबित हुई हैं, ऐसा हांगकांग सरकार का कहना है। असलियत थोड़ी सी कुछ और है। खैर, कैरी लैम ने यह कहा है कि नेशनल सिक्योरिटी लॉ भी पिछले साल जब आया था तब भी इसी प्रकार की एंग्जाइटी थी, दुनिया भर में कंसर्न्स थे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। अब ये नेशनल सिक्योरिटी लॉ क्या है? तो देखो, बेसिकली चाइना की सरकार ने एक कानून पास करवा दिया है हांगकांग में, जिसके तहत अब हांगकांग के नागरिक चाइना की सरकार की आलोचना नहीं कर सकते, चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी की आलोचना नहीं कर सकते, हांगकांग की आज़ादी के बारे में कोई भी डिस्कशन नहीं कर सकते, ना ही अखबारों में उसके बारे में लिख सकते हैं, ना पब्लिकली बोल सकते हैं। अगर ऐसा करते हुए कोई भी पाया जाता है तो उसको बहुत ही कड़ी सज़ा दी जाती है और ऐसे कार्यों को राष्ट्रद्रोह और आतंकवाद के बराबर माना जाता है। तो ये बहुत ही स्ट्रिक्ट लॉ है हांगकांग का, जिसके कारण 2019 में ये सिविल अनरेस्ट हुआ था। चाइना और हांगकांग की सरकार का मानना है कि इस कानून के कारण ही पिछले एक साल से हांगकांग में शांति स्थापित हो पाई है, वरना 2019 में तो लगातार प्रोटेस्ट चल रहे थे। अब वैसे दुनिया भर में सोशल मीडिया और सरकारों के बीच में एक लड़ाई सी चल रही है इस वक्त। रशिया में कानून बनाए जा रहे हैं, भारत में सरकार ट्विटर को रेगुलेट करना चाह रही है। तो इन सारे पॉइंट्स को हाईलाइट करते हुए मैंने कुछ महीने पहले एक वीडियो बनाया था, social media regulation debate world wide. इसको आप जरूर देखें। मेंस आंसर राइटिंग में ये वीडियो आपकी बहुत हेल्प करेगा। यहाँ पर आपको कुछ बहुत ही अच्छे पॉइंट्स मिलेंगे। अब आखिर में हम ये देखते हैं कि क्या हांगकांग दुनिया में ऐसा कानून लाने वाला पहला देश है? जी नहीं। Already Singapore, European Union, Australia, New Zealand, Canada जैसे देशों में ऐसे anti doxxing कानून हैं। सिंगापुर ने तो पिछले साल doxxing को अपने प्रोटेक्शन फ्रॉम हैरासमेंट एक्ट के तहत डाल दिया था, जिसमें काफ़ी स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स हैं। लेकिन इन सभी देशों में जो कानून है उनमें शब्द जो हैं वो बहुत ही क्लियर हैं, क्रिस्प हैं और उसमें साफ तौर पर लिखा गया है कि अगर कोई किसी को नुकसान पहुंचा रहा है तो फिर ऐसे मामलों में anti doxxing कानून लागू होता है। लेकिन हांगकांग में जो शब्द हैं उससे यही लग रहा है कि चाइना की सरकार anti doxxing बिल के बहाने अपने क्रिटिसिज्म को रोकना चाहती है, अपने सरकार के ऑफिशियल्स को बचाना चाहती है। तो देखते हैं कि क्या ये कानून में बदलाव आता है या नहीं। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको इन दोनों ही टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। अगर आप UPSC 2022 या 23 की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy के टीचर्स से आप लाइव पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारी फ्री क्लासेस भी देखने को मिलेंगी, लेकिन कुछ क्लासेस पेड सब्सक्रिप्शन के बाद ही आप देख सकते हैं। तो अगर आप सब्सक्रिप्शन अवेल करते हैं तो आपको बहुत बेनिफिट्स मिलेंगे। आज यानी 7 जुलाई को कुछ स्पेशल ऑफर्स चल रहे हैं, जैसे कि Unacademy प्रॉमिस के तहत आपको 2 साल की कोर्स पर 1 साल की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिल जाएगी अगर आप एग्जाम क्लियर नहीं करते हैं। एक साल का एसएससी और बैंक सब्सक्रिप्शन फ्री मिल रहा है अभी UPSC कोर्स के साथ में, और टेस्ट सीरीज और नोट्स जैसे बहुत सारे बेनिफिट्स तो हैं ही। एक कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज आपको यहाँ फ्री मिल रही है। ईएमआई ऑप्शन पर आप इस कोर्स को ले सकते हैं। 20 किताबों का, जीएस की किताबों का बुक सेट आपको फ्री मिलेगा। प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के कोर्सेज हैं, तो दोनों में फर्क क्या है? आइकॉनिक में आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगी, पर्सनल मेंटोरशिप मिलेगी। जो भी कोर्स आप अवेल करते हैं उसमें आपको महिपाल कोड यूज़ करने पर फ्लैट 10% डिस्काउंट मिल जाएगा, तो कोड यूज़ करना ना भूलें। ऑप्शनल के कोर्सेज भी प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल हैं, लेकिन जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि ऑप्शनल और जीएस का जो कंबाइंड कोर्स है उस पर आपको इस वक्त बहुत अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा। एक नया चैनल स्टार्ट किया है हमने, अनरावल UPSC, जिसमें एमसीक्यू क्वेश्चंस को डिस्कस किया जाता है। जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं तो एक बैच कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। तो 7 जुलाई से नया बैच बन रहा है, 1 ईयर 2 ईयर बैचेस। आपको बस बैच ज्वाइन करना है और सारे लेक्चर्स आपके यहाँ पर कवर हो जाएंगे एक शेड्यूल के अनुसार। 3 फ्री टेस्ट सीरीज चल रही है, pathfinder टेस्ट सीरीज को आप ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। It's a free test series, सारी टेस्ट सीरीज फ्री है। इसको ज्वाइन करने के लिए आपको बस ये इन्वाइट कोड यूज करना होगा। Thank you very much for watching this. Have a great day and please subscribe to Pathfinder.